वेलकम बैक नाजरीन, एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं जी programme good morning SafeCity और वक्त हुआ जाता है हमारे अगले सेगमेंट का, यानी कि सेकंड सेगमेंट का, जिसमें हम आपको कोई ना किसी किसी गेस्ट से मिलवाते हैं, किसी इंपॉर्टेंट से टॉपिक के बारे में बात करते हैं। तो Students के हवाले से आज हम बात करेंगे जिन्हें बड़ी फिक्र रहती है कि भाई चार साल की सुबह डिग्री पूरी हो जाएगी तो इसके बाद क्या करना है, किस साइड पे जाना है। सो उनकी करियर काउंसलिंग अक्सर नहीं हो पाती, बस वो चार साल की डिग्री मुकम्मल कर ली, उसके बाद क्या करें, कहाँ जाएं, किस फील्ड में जाएं, वो एक परेशानी सी रहती है। सो बात करेंगे आज हमारे साथ मैस कॉम डिपार्टमेंट से मौजूद हैं Assistant Professor Mass Communication Dr. Madiha Maqsood. एक तो उनसे पूछते हैं कि मैस कॉम के बाद Students किस साइड पे जा सकते हैं, किस करियर को ले चुन सकते हैं, कौन सी डिमांडिंग फील्ड चल रही है, किस तरह से ख़ुद को ग्रूम किया जा सकता है। और ये Punjab University में पढ़ाती हैं, वहाँ का पूछते हैं कि वहाँ का ये डिपार्टमेंट कितना अच्छा डेवलप हो चुका हुआ है, किस तरह से टेक्नोलॉजी वहाँ पे इस्तेमाल हो रही है। मैम को प्रोग्राम वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
ma'am बहुत
Thank you so much for your time ma'am.
Thank you for inviting.
शुक्रिया <laughs> बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। अच्छा मैम, मेरा पहला सवाल आपसे यह है कि MassCommunication की तालीम तलबा को किन फील्ड्स में लेके जा सकती है कि वो किस तरह से MassCommunication की तालीम हासिल करके अपने कैरियर को वो पिक कर सकते हैं कि कौन सा कैरियर हमने किस जगह पे किस फील्ड में जाना है, क्या नौकरी करनी है, ज़रा इस बारे में भी बताएं।
Career को लेकर।
आई थिंक ये एक पहले तो बहुत शुक्रिया आपका क्योंकि आपने एक ऐसे टॉपिक को हाईलाइट किया जिस पे इस वक्त बहुत सिग्निफिकेंट है, जो कि उसकी वजह यह है कि अब एडमिशन्स ओपन हो रहे हैं। So actually students are looking for venues, वो देख रहे हैं कि मुझे या हमें किस फील्ड में जाना चाहिए। और primarily if you talk about media as a field तो उसमें हमें बहुत सारी डायमेंशंस हैं जो कि अनएक्सप्लोर्ड हैं for people. Most of the time जब आप इंटर करते हैं तो आप बड़े एक नाइव होते हैं, you don't know really about what kind of careers या क्या ऑप्शंस हैं मेरे पास। और uh, जैसे कि हमारी सोसाइटी का एक अलमिया है कि हम लोग साइंसेस uh, को तो बहुत तवज्जो देते हैं लेकिन सोशल साइंसेस की तरफ हमारा इतना रुझान नहीं है और हमें लगता है कि शायद जो है ना वो डॉक्टर या इंजीनियर ही बनना चाहिए बच्चे को। पर I think there is lot more than that because if you look at media as a career तो शायद वो ऐसी ऐसी डोमेन्स हैं, ऐसी डायमेंशंस हैं जो शायद एक इंजीनियर या एक डॉक्टर भी उस तरह से परसू ना कर सके अपने करियर को जिस तरह से Media में रहते हुए लोग कर सकते हैं। Like for example, I am an academician, so I would rather you know put this in the first place के सबसे पहले तो ये कि अगर आप एकेडमिया में आ सकते हैं, आप रिसर्च की तरफ जा सकते हैं, रिसर्च में इतने एवेन्यूज़ हैं आप सोच भी नहीं सकते और किस कदर वो आपको सपोर्ट कर सकता है in terms of wealth and you know wellness of course. तो उसके अलावा अगर आप देखें तो everybody wants to be an anchor these days because students को एक ही फैसिनेशन है that we really want to be an anchor and क्या हम इस स्टडी uh, को करने के बाद चार सालों के बाद Anchor बन जाएंगे?
बस वो स्क्रीन के सामने आना है।
ये एक एक स्क्रीन का जो एक करिश्मा है ना वो उनके लिए बहुत ह्यूज है। For example like looking at bright faces like yours, तो जब वो देखते हैं इन चीज़ों को तो वो फैसिनेट होते हैं।
बिल्कुल
प्लस डिजिटल Media का दौर है तो सबसे ज़्यादा जो अब आपका ये वेब टीवी है ये एक चैनल है, इस चैनल के थ्रू बहुत सारे लोगों को आप इंगेज कर सकते हैं ग्लोबली। मतलब whosoever is watching this, चाहे वो अमेरिका में बैठा है, फ्रांस में बैठा है, कनाडा में, कहीं भी बैठा है, वो आपको देख रहा है, आपके कंटेंट को देख रहा है, आपको पसंद कर रहा है, आपको अप्रिसिएशन दे रहा है। Sometimes they also you know go with the other otherwise as well कि लोग क्रिटिसाइज भी करते हैं, बट अल्टीमेटली देखते उसी को हैं जिनको ज़्यादा क्रिटिसिज्म मिलता है उनको ज़्यादा पब्लिसिटी भी मिलती है।
ऐसे बिल्कुल,
सो, एक चीज़ है। और फिर एडवर्टाइजिंग में करियर ऑप्शंस बहुत स्ट्रॉन्ग हैं। आप एडवर्टाइजिंग में जाएं, पब्लिक रिलेशनिंग में जाएं, आप करियर जो कंसल्टेंट्स हो सकते हैं या आप Media कंसल्टेंट, आजकल it's a highly paid job. और फॉर एग्जांपल आप प्रिंट में जा सकते हैं। प्रिंट क्योंकि अनफॉर्चुनेटली एक डिक्लाइनिंग फील्ड है Media स्टडीज़ में, जहाँ से ये शुरू हुआ वो सफ़र जो है वो अब थोड़ा सा जैसे कहना चाहिए कि डल हो गया है। मैं ये तो नहीं कहूँगी कि उसको किसी ने रिप्लेस कर दिया है, क्योंकि किसी भी Media को कोई रिप्लेस नहीं कर सकता। हाँ, वो अपनी जगह अलग से बना रहे हैं।
मतलब उसकी जगह वो रही नहीं जो शायद होनी चाहिए थी।
बिल्कुल, मतलब प्रिंट से क्योंकि ये शुरू हुआ, लिखना शुरू किया लोगों ने, अवेयरनेस। अब जैसे I really appreciate कि आप लोगों ने एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाया, और ख़ास तौर पे if I talk about your FM, तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है समटाइम्स जब मैं कनाल पे जा रही होती हूँ और मैं I listen to your radio station, तो एक इतना अच्छा इनिशिएटिव है कि आप सुन के ये अंदाज़ा कर सकते हैं am I going the right way or not, कि मुझे यहाँ जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। सो, बहुत सारी फील्ड्स हैं, जैसे रेडियो में लोग जा सकते हैं। For example if they have good voice command with them या उनके वोकल्स अच्छे हैं तो वो they can you know pursue their career as a voice over artist. So there there is so much more to the media than just being an anchor.
अच्छा भाई, Anchor की बात हो गई, जिस तरह से हमने कहा कि एक बहुत क्रेज़ होता है लोगों को, चार्म होता है कि ऑन स्क्रीन आना है, तो एक अच्छे Anchor की आप क्या समझती हैं, क्या खासियत होगी कि जिसको आप, आप आपके पास बहुत से Students होंगे जिसको आप बीइंग अ टीचर गाइड कर सकती हैं कि you are the right person to become a good anchor. So ये क्या qualities होती हैं जो आप अपने Students में ढूंढती हैं और फिर कहती हैं कि आप इस साइड पे जा सकते हैं, उनको गाइड करते हैं?
I think uh, the most important thing is your command over words. सबसे पहले तो अगर आप एक गुड रीडर नहीं हो, अगर आप एक गुड वॉच हैबिट नहीं रखते हो, अगर आप कोई अच्छा Media कंज्यूम नहीं कर रहे, तो you just can't be a good anchor because background knowledge is something which is very important. अगर आपके पास बैकग्राउंड नॉलेज नहीं है, अगर आपकी कोई रीडिंग एबिलिटीज़ नहीं है, अगर आप कोई चीज़ कोट नहीं कर सकते, आप किसी से बात नहीं कर सकते, अपना कोई पॉइंट नहीं रख सकते, तो फिर I think you should think about something else.
या बात से बात निकाल नहीं सकते,
Also looks बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। जब Students आते हैं तो वो इतने ग्रूम नहीं होते, बिकॉज इंटर के Students होते हैं तो उस वक्त हम समझ सकते हैं कि उनकी ग्रूमिंग नहीं होती, बट इवेंचुअली जब वो um, अपने इस कोर्स ऑफ एक्शन में होते हैं, जब वो अपने करियर ऑप्शंस को सिलेक्ट कर रहे होते हैं, जब भी वो सोच रहे होते हैं कि अच्छा हमें Media के इस फील्ड में जाना चाहिए, तो हम उनको कुछ ग्रूमिंग भी देते हैं। प्राइमरीली हम उनकी ग्रूमिंग क्लासेस लेते हैं, जिसके अंदर मैं मोस्टली ग्रूमिंग क्लासेस जो है ना उनको बहुत सपोर्ट करती हूँ और मोस्टली लेती भी हूँ, जिसके अंदर मैं उनको ये बताती हूँ कि अगर आप किसी से बात कर रहे हैं तो कितना इंपॉर्टेंट है उसके साथ आई कांटेक्ट करना, कितना इंपॉर्टेंट है आपकी जो वर्ब, वर्बल जेस्चर्स के साथ आपके नॉन वर्बल जेस्चर्स, आपकी हाथों की मूवमेंट, आपकी जो लैंग्वेज है। और जैसे एक अहम चीज़ जो है वो ये भी है कि जब आप मुतालिया करते हैं, जब आप रीडिंग हैबिट रखते हैं, तो आपकी vocabulary बहुत इन्हांस होती है। आजकल क्योंकि बच्चों के अंदर पढ़ाई का मतलब किताबें पढ़ने का रुझान थोड़ा सा कम है, तो हम उनसे कहते हैं it's okay if you not reading books, कोई प्रॉब्लम नहीं है, at least watch good content. आप अच्छी फिल्में देखो, आप अच्छी डॉक्यूमेंट्रीज देखो, आप रीजनल, आजकल तो डिजिटल कंटेंट इस कदर ज़्यादा है कि अगर आप सुबह जागते सारी उसको ऑन कर दें और रात को सोते तक वो चलता रहे, और आप जब तक आपकी ज़िंदगी है तो it's like it's that long, we have got this much content available.
मतलब इतना आपको कंटेंट अवेलेबल है।
अब for example I have a habit of, although I I don't say it's a good or bad habit, but before going to bed मुझे कुछ देखना है, चाहे वो कोई मूवी है या वो कोई डॉक्यूमेंट्री है। uh, मैं नेटफ्लिक्स बहुत ज़्यादा देखती हूँ क्योंकि उसमें गुड कंटेंट है। uh, बहुत सारी सब्सक्रिप्शंस, अब हम वो पैसे बहुत सारे और वेन्यूज़ पे ज़ाया कर रहे हैं, लेकिन ना तो हम किताबें खरीदने में ज़ाया कर रहे हैं, ना ही हम सब्सक्रिप्शंस ले रहे हैं।
मैम इसी में मेरा आपसे अगला सवाल था कि जिस तरह आपने कहा कि Anchor बनने के लिए क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, तो हर student anchor बनना चाहता है कि मैं Anchor ही बनूंगा, मैंने कैमरा ही फेस करना, स्क्रीन के आगे ही आना है।
हम्म।
क्या वाकई हर शख्स Anchor बन सकता है?
वैसे अगर आजकल की बात की जाए जहाँ पर डिजिटल डिजिटली रिच सोसाइटी है, तो उसमें तो आप देखते हैं कि सबसे जो डिफरेंट शख्स है ना वो सबसे ऊपर आ रहा है।
हम्म।
I mean those who do not even have good looks or maybe have like pleasant personalities, neither they have good language abilities, they are on the top list, like trending. तो अब तो ये क्राइटेरिया ही ख़त्म हो गया है। अगर आप डिजिटल Media की बात करें, उस पर तो everybody and anybody can be an anchor. You have your platform, you have you have a smart device, you have everything with you. Plus abilities आपकी ग्रूम होती हैं with the passage of time. तो अगर आपके अंदर इतनी डिटर्मिनेशन है कि बस मुझे तो यही करना है, तो you can do it. But एक जो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, जब हम अपने बी एस में थे तो हमारे टीचर्स हमें जो एक प्रैक्टिस कराते थे वो ये भी थी कि जब हम ज़िया मोहिउद्दीन जैसे लोगों को सुनते हैं, उनकी सबसे बड़ी चीज़ क्या है? वॉइस, इंगेजिंग वॉइस।
वॉइस, बिल्कुल।
तो अगर आपकी एक इंगेजिंग वॉइस नहीं है, फॉर एग्जांपल बहुत सारे ऐसे हमारे Students होते हैं जब वो बात करते हैं तो हम उनसे कहते हैं कि भैया आपकी broadcastable voice, you should pursue your career in radio और वॉइस ओवर और something like this. So if you have a good, exactly उसमें जाएंगे, उसको सुनेंगे।
अपीलिंग वॉइस है, लोग इसकी तरफ जाएंगे, सुनेंगे उसको। हम्म,
कुछ ये होती है कि आपके पास कोई ना कोई ऐसा यूनिक सेलिंग प्रोपोर्शन आपके पास होती है जिससे आप आगे जा सकते हैं। फॉर एग्जांपल मोइन, जो आपका अमीन हफीज़ साहब हैं, उनके पास uh, जो उनकी यूनिक सेलिंग आइडिया है ना, वो ये है कि उनका एक अंदाज़ है, Amin Hafeez, this is channel and all, so we are very familiar with that. इसी तरह अपनी निश क्रिएट करने की भी ज़रूरत होती है। समटाइम्स अगर आप अपनी एक निश क्रिएट कर लेते हैं तो लोग आपको याद रखते हैं।
बिल्कुल।
तो for a better shelf life you need to have something unique. Instead of copying anybody else, you should be having something of your own.
अभी आप अल्फाज की बात करी थी, अल्फाज की अदायगी की बात करी थी, तो एक अच्छे अल्फाज की अदायगी और ये सारी चीज़ें, इसको हम इम्प्रूव कैसे कर सकते हैं? क्योंकि वही बात कि क्वालिटी हर किसी में एक जैसी नहीं हो सकती, everyone has a different quality. So अच्छी आप अपनी आवाज़ की अदायगी, अल्फाज की अदायगी को बेहतर कैसे किया जा सकता है?
Uh, जब हमने सीखा, बोलना सीखा, मेरा जो uh, जिसे कहते हैं ना, मेरा जो पैशन जब इंट्रीग हुआ तो वो it was the time when I was in my B S honours, और uh, मुझे पहले दिन ही कहा गया कि तुम्हें सोलो शो करना है, ये तुम्हारा रेडियो है और सिर्फ तुम हो और तुम्हारा माइक है and nobody else is here. So अब ये तुम्हारा दोस्त है, this is your partner, this is everybody you have, so how are you going to communicate? In the first place you need to have a relationship with your with your mic और with your medium, I must say. अच्छा, उसके बाद जब आप uh, अदायगी की बात करते हैं ना, उसके लिए आपको बहुत सारे ऐसे लोगों को सुनना पड़ता है जिनके वोकल्स बिल्कुल अप्रोप्रिएट है।
बिल्कुल।
आजकल के टाइम में हम जिस चीज़ को बहुत ज़्यादा जो जिस चीज़ लैक कर रही है वो ये है कि अदायगी, लोग उन लोगों को सुन रहे हैं, उन डिजिटल कंटेंट डेवलपर्स को सुन रहे हैं जिनकी ना तो कोई बैकग्राउंड है लैंग्वेज के साथ और जिनका अदरवाइज भी कोई बहुत रिच एकेडमिक बैकग्राउंड्स नहीं है। तो जब वो उनको सुनते हैं, अब जैसे Pakistan में इंडियन कंटेंट को बहुत ज़्यादा रीच मिलती है और लोग उसको बहुत ज़्यादा सुनते हैं। अच्छा, उससे ये होता है कि vocabulary उनकी उनके जैसी होने लग जाती है। इवेंचुअली उनकी अदायगी भी थोड़ी सी डिफरेंट है, कुछ ऐसे वर्ड्स हैं, कुछ ऐसे फ्रेजेस हैं, कुछ ऐसे एक्शंस हैं जो लोग उनके अडॉप्ट करने लग जाते हैं। अब वहाँ पर एक प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है फॉर अ गुड कंटेंट। अब उनका कंटेंट अदरवाइज बहुत रिच होगा, बट जो अदायगी है, जो उनकी प्रोनाउंसिएशन है, वो अनफॉर्चुनेटली रॉन्ग डायरेक्शन में जा रही है, हमारी नहीं है, रॉन्ग डायरेक्शन में जा रही है, which need which needs a little twist, जिसमें उनको कुछ अच्छे लोगों को सुनना भी पड़ेगा।
वो हमारी नहीं है, हमारी नहीं है।
जो उर्दू ज़बान है वो अपने अंदर इतनी रिच है कि उसको अगर आप एक अच्छी तरह से गो थ्रू कर लें या इवन आप सिर्फ लोगों को सुनें, मत पढ़ें किताबें, कुछ ना करें, तो वो कुछ चीज़ें सुनने से भी आपको अंदाज़ा होता है how to pronounce better.
या मैं ये गलत बोल रहा था तो सही लफ्ज़ ये था जो मुझे बोलना चाहिए। सही।
और कुछ ऐसी चीज़ें जो गलतुल आम हैं तो वो लोग गलत ही बोलते हैं उसको एग्जैक्टली, वो अब हमारे लिए बहुत नॉर्मलाइज हो गई हैं।
हम्म। वो साल हर साल से हम गलत ही बोलते हैं।
सो that's why
अभी आप कंटेंट कंटेंट की आप बात करी थी तो बेहतरीन कंटेंट यहाँ पे हम बहुत वही बात की लैक कर रहे हैं, हम कुछ भी उठा के दिखाना शुरू कर देते हैं और हमारी एक दुनिया एक बहुत बड़ी बड़ी यूथ है जो है वो उसके पीछे लगी हुई है। तो ये कितना इंपॉर्टेंट है, इसको आप क्या समझती हैं कि एक अच्छा कंटेंट प्रोड्यूस करना और वो दुनिया को दिखाना या उसको डिलीवर करना कितना ज़रूरी है और कितनी अहमियत का हामिल है?
जिस जिस तरह से मैडम हमारे जो यूट्यूब चैनल्स हैं, वेब चैनल्स हैं, कम्युनिटी चैनल्स हैं, इन चैनल्स इन जितने भी चैनल्स हैं, इन चैनल्स पर एक बेहतरीन कंटेंट किस हद तक अहमियत का हामिल है और इसको क्या क्या इसके इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि हम ऐड करें तो एक अच्छा कंटेंट बन सकता है?
I think it depends कि आप करना क्या चाह रहे हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप like a few days ago I was watching, हमारे यहाँ एक uh, असूल है कि हम शाम को जब जब खाना खा रहे होते हैं तो we like to sit together like a family time it is, और उस वक्त कोई शख्स भी जो है ना कुछ और एक्टिविटी नहीं कर सकता, no mobile phones, nothing.
No mobile phone, no TV, बैठ जाएं।
In fact कि जब we are done with the dinner so we like to watch TV together, so it's a watch time, it's a family watch time. तो उसमें हम लोग ये करते हैं कि हम लोग वो ऐसी चीज़ें देख रहे होते हैं which is which are otherwise जब हम लोग और चीज़ें देख रहे होते हैं हम उनको इग्नोर करते हैं, बट फैमिली टाइम में हम वो चीज़ें देखते हैं। जो कंटेंट हम सबसे ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं वो कंटेंट होता है जिसके अंदर कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स होते हैं, राइट आइडियाज़ होते हैं।
हम्म।
फॉर एग्जाम्पल अब जैसे आपके प्लेटफॉर्म से कुछ अवेयरनेस भी जा रही है, जैसे आपने शुरू किया, I really like your idea that you you know just tell people the overview of what is happening across the across your region and then moving towards some specific things and also talking about what should be done. I really like it. अब इस किस्म का कंटेंट एक अच्छे कंटेंट में शुमार होता है जिसके अंदर कोई प्लान ऑफ एक्शन भी हो, कोई अवेयरनेस भी हो, जिसके अंदर एक एलिमेंट है, एक ऐसा हिंट है जो लोगों को में भी अगर उनके माइंड में है भी तो एक रीइंफोर्समेंट मिल रही है। प्लस ये कि आप उनको कुछ ऐसे इनिशिएटिव्स के बारे में बता रहे हैं जो maybe they are not aware of. So content in which is rich in facts and figures, which is rich in you know plan of actions, like giving suggestions to people, telling them how to do certain things, that is actually a good content. Um, I really, uh, I follow a few international um, content creators as well. जो सबसे अच्छी बात हमें उनकी लगती है वो अब जैसे अगर हम इंडियन कंटेंट की अभी हमने जिक्र किया तो उसमें ध्रुव राठी एक उनके बहुत ही पॉपुलर कंटेंट क्रिएटर हैं। Why was he popular? Because of the level of research he did for the content. वो जितनी ज़्यादा रिसर्च लेके आते हैं उतना ही उनका कंटेंट रिच होता है, उतना ही कॉन्फिडेंटली आप बात कर रहे हैं उसके ऊपर। अगर आपको किसी चीज़ के हवाले से नहीं पता,
आपके पास ग्रिप नहीं है उस चीज़ के बारे से, नॉलेज नहीं है, तो फिर तो आप वही करेंगे कि बस,
एग्जैक्टली, तो फिर आप फिर आप हवा में बातें करेंगे। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे एक टीचर अनप्रिपेयर्ड किसी क्लास में जाए,
या फिर किसी और सब्जेक्ट के टीचर को किसी और जगह भिजवा दिया जाए।
एग्जैक्टली, और वो ब्लैंक है तो वो सिर्फ बच्चों से जनरल बातें तो कर सकता है लेकिन टेक्निकली साउंड आइडियाज़ प्रोड्यूस नहीं कर सकता।
ठीक है,
और जब आप साउंड आइडियाज़ नहीं देते तो फिर रिपल इफेक्ट नहीं होता।
अच्छा मैडम, आप मेरा आखिरी सवाल आपसे ये है, मुझे इसका जवाब दे दें कि जदीद Media की तालीम में टेक्नोलॉजी का क्या किरदार है, आप इस बारे में क्या समझते हैं?
आई थिंक uh, अगर हम बात करें डिजिटल जो डेवलपमेंट है Pakistan में नहीं है, अक्रॉस द ग्लोब, क्योंकि हमारे जो ग्रेजुएट्स हैं वो सिर्फ Pakistan में तो नहीं है, वो आउट ऑफ कंट्री भी जाते हैं, स्कॉलरशिप्स मिलती हैं, अदरवाइज जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं, या they like to settle abroad. अब उसमें अगर उनके पास स्किल नहीं है ना तो वो फिर कहीं पर भी स्टैंड नहीं करते। तो skill is something really really important.
Really really important.
और अब for example we are doing this show and we are like facing the camera, we know things according to what is required right now. Skill development is the first thing. सबसे पहले उनको डिजिटल Skills आने चाहिए। वो लोग जिनके पास डिजिटल Skills हैं, आप देखेंगे वो दुनिया में सबसे ज़्यादा जो कमा रहे हैं वो वही लोग हैं जिनके पास डिजिटल Skills हैं।
थोड़ा टाइम शायद ज़रूर लग जाए फौरी तौर पे, जैसे हम कहते हैं ना कि फौरी तौर पे बूम नहीं मिल रही, थोड़ा टाइम ज़रूर लग जाएगा, लेकिन अपनी अपनी पोजीशन पे ज़रूर पहुंच जाएंगे।
एग्जैक्टली, लेकिन बिल्कुल पहुंच जाएंगे, लेकिन Skills जो है ना वो हम अपनी Education से डेवलप करेंगे। बट अनफॉर्चुनेटली प्रीवियसली शायद हम लोग इन चीज़ों को अंडरस्टैंड नहीं करते थे, तो हमारे एकेडमिया कहीं ना कहीं पे डिजिटल कंटेंट के हवाले से Education देने में लैक कर रहा था। अब जो है वो हमें ये अंदाज़ा हो गया, तो अब हमने नए कोर्सेज इंट्रोड्यूस करा दिए हैं। जैसे अब अगर मैं Punjab University की बात करूं तो हम लोग डिजिटल Media भी ऑफ़र कर रहे हैं, हम लोग डेवलपमेंट Communication भी ऑफ़र कर रहे हैं, हम लोग जर्नलिज्म की भी Education दे रहे हैं, और एडवर्टाइजिंग पब्लिक रिलेशन है, Media एंड रिसर्च है। So it's a kind of whole sphere for them, for people to actually look into what should be done and what they really need to know. अब जब स्किल डेवलपमेंट होगी डिजिटली, जब तक वो अपने आप को, अब इस इसमें ऐसा कोई शोबा नहीं है जो डिजिटल ट्रेनिंग के बगैर चल सकता है।
सही
Everybody and anybody needs a digital display of themselves. For example, आपके एक यूट्यूब चैनल है, वो आपकी एक पिक्चर है। People are not going to come to your office to look at how you people work, but they definitely would be looking at your digital footprints. तो डिजिटल फुटप्रिंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है और उसके लिए Skills बहुत इंपॉर्टेंट है। सो प्राइमरीली कहीं ना कहीं पे ये जो एक Education है वो बैक कर रही है आपकी सारी डेवलपमेंट को।
सही। सही।
बहुत शुक्रिया मैम आपके कीमती वक्त का। Thank you very much.
Thank you so much ma'am, thank you.
जी नाज़रीन, ये थी हमारे साथ Dr. Madiha Maqsood, Assistant Professor थी MassCommunication की, Punjab University से ताल्लुक़ था इनका। इन्होंने हमें बताया कि Media क्या है, MassCommunication किस तरह से अपना रोल अदा कर रहा है बहुत सारी ज़िंदगी के शोबाजात के अंदर, और Students को कौन से कैरियर का इंतखाब करना चाहिए, उनके लिए कौन कौन से कैरियर्स हैं जिनको वो पिक कर सकते हैं, जिसमें एंकरिंग के अलावा और भी बहुत चीज़ें मौजूद हैं। तो ये था हमारा अब तक का सेगमेंट। हमारे साथ रहिएगा, हमें लेना एक छोटा सा ब्रेक। Stay with us.